नमस्कारम सद्गुरू, अगर पिछले जन्मों जैसी कोई चीज है, तो क्या इस जन्म के लोगों के साथ हमारा कोई पुराना संबंध होता है? मैं ये इसले पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरी पत्नी ने आपके साथ कारेकरम करने के बाद मुझसे पूछा था, मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? तो मैंने तुमसे शादी कैसे कर ली मुझे लगता है कि बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे है अगर कोई ये सवाल पूछ रहा है तो आपको खुद को देखना चाहिए कि आपके साथ क्या चल रहा है इतने सालों के बाद कोई सोच रहा है कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली आपको सच में खुद की और देखना चाहिए अपने पिछले जन्मों को नहीं इस जन्म में आप हैं तो आप मेंसे कोई भी अगर कोई सोच रहे कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली तो पिछले जनमों के बारे में मत सोचिए आपको ये देखना होगा कि आप इस जनम को कैसे जी रहे हैं ये बहुत जरूरी है तो मुझे लगता है एक ये सब फिल्मों के कारण है जनम जनम है मेरे खयाल से नई फिल्मों से ये सब जा चुका है आप सत्तर और असी के दशक की फिल्में देखकर बड़े हुए इसलिए आप जनम जनम के चक्कर में पड़े हैं देखिए, सभी यंग लोग नई फिल्में देखते हैं वो जनम जनम की बातें नहीं करते आजकल वो रिष्टों और उनके एक्स्पाइरी डेट के बारे में साथी सोच लेते हुए तो आपकी सत्य की खोज को अगर कमर्शल सिनमा रास्ता दिखा रहा है तब तो आप मुसीबत को घर बुला रहे हैं तो अगर आप किसी के साथ सर्फ तभी रह सकते हैं जब आपको विश्वास हो कि आप कई जनमों से साथ रहे हैं तो ये साथ रहने का बहुत बुरा तरीका है है ना मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कई जनमों से हूँ ये साथ रहने का बेहुदा तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ ही होना चाहता हूँ ये किसी के साथ रहने का एक सुन्दर तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि पिछले तीन जन्मों में अपने जीवन में ऐसी भहेंकर चीजें मत पैदा करें प्लीज तो अगर आप तीन जन्मों से साथ हैं तो इसका मतलब है कि अलग होने का समय आ गया है नहीं लोग हर वक्त मेरे पास इस तरह के सवाल लेकर आते रहते हैं सद्गुरू क्या मैं पिछले जनम में आपके साथ था क्या आपको लगता है कि अगर मैं पिछले जनम में आपसे मिला होता तो मैं फिर कभी दुबारा आपके सामने आने चाहूँगा मैं आपको बता रहा हूँ कि जो चीज कल हुई थी उसका अभी कोई महतो नहीं है अभी आप उस चीज को महतो पूर्ण बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो शायद हुई थी आपको पता भी नहीं है जो शायद हुई थी किसी और जनम में ये तो वही बात हुई जैसे अकसर हर कोई अपने स्कूल के दिनों या पढ़ाई के दिनों के बारे में बात करता है अरे वो तो मेरे जीवन के गोल्डन यास थे हम जानते हैं कि आपके गोल्डन यास कैसे थे आप हमेशा टेंशन में रहते थे एक्जाम्स के वक्त आपकी हालत खराब रहती थी आपको अपने टीचर्स से नफरत थी और आप स्कूल जाना ही नहीं चाहते थे अब वो गोल्डन यास लगते हैं क्योंकि अब वो खत्म हो गए च्योंकि अब आपको स्कूल जाने की कोई जरूरत नहीं है इसलिए वो गोल्डन है मेरे ख्याल से आप अपनी शादी के बारे में भी ऐसा ही महसूस करेंगे जब अगर आप अपनी शादी के बारे में उसके तूट जाने के बाद ऐसा महसूस करेंगे तो कोई फायदा नहीं है अगर आप शादी शुदा होते वे ऐसा महसूस करें तो बढ़िया होगा है ना रिष्टा तूटने के बाद आप सोचते हैं, सब कुछ कितना बढ़िया था, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है, अगर आप शादिशुदा होते हुए ऐसा महसूस कर रहे हैं, तो ये बढ़िया है, तो अतीत के बारे में सोचकर अपना वक्त बरबाद मत कीजिए, मेरी बा जो जिन्दगी के अनेक आयामों को खोल सकें, अब आप उन सारी यादों का बोज उठाना चाहते हैं, जिसे दूसरे लोग भूल चुके हैं, और अगर वही इकलौता तरीका है, जिससे आप अपने पती या पतनी के साथ रह सकते हैं, तो ये लोगों के साथ रहने का बहु जिसकी modern societies की यही तो खासियत है, हम आपकी इज़त आपके पिता की वज़य से नहीं करते, बलकि आप जो हैं, उस वज़य से करते हैं, आप कौन हैं, इस वज़य से आपकी इज़त होती है, ये माइने रखता है, अरे आप, आप किसके बेटे हैं, आप किसकी बेटी हैं, य आज भी उसी में जी रहे हैं, आप कौन हैं, ये माइने रखता है, आपने अभी खुद को कैसा बनाया है, ये माइने रखता है, आपके पिता कौन थे, ये माइने नहीं रखता, राजा महराजाओं के दिनों से मौडन जमाने तक का सफर तै करके, हम यही बड़ा बदलाव ल यह बहुत ही बड़ा कदम है, यह न? पर अगर आप यहां पचास साल पहले आये होते या सौ साल पहले तो कोई आपको देखकर यह नहीं पूछता कि आप कौन है वो सिर्व यह पूछते कि आपके पिता कौन है बदलाव आया है, बहुत कुछ बदला है तो यह पूछना कि आप अपने पिछले जनम में क्या थे यह तो यह पूछने से भी बुरा है कि आपके पिता कौन है आप अभी क्या है, यह सबसे ज्यादा माईने रखता है आपने अभी अपने जीवन को क्या बनाया है यही सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज है तो गड़े मुर्दे उखारने में अपना समय और जीवन बरबाद मत कीजिए